बरणिवे सरमनिय दर्ष्यनम् मन्दहास रुचिराननाम् भुजम् पूजितम् सुरनरोत्तमेर्मुदा धर्मनन्दनमहं विचेंतये ओमवतारिने स्रि स्वामि नारायनाय नमो नमहं स्रे सहजानन्दाय नीलकंठाय चनमो नमहं स्रे गुरु चरन कमले भ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामि नारायन भगवानने स्री हरी कृष्ण महराजनी जै बदा भगतों ने जै स्री स्वामि नारायन कथानों मन्तविय स्वामि शुदा दा आपो जै स्री स्वामि नारायन जै मलुक्षन ने पारसमन ने अड़ाशे ने स्वामि नारायने देवी रिते जै स्वामि नारायने जीव ने आपो जै स्वामि नारायने जीव ने जन्मों ने विप्रिट अगनाने जीव एक जन्मामा क्याम करीने भूले ने जीव तो लुक्षन जीव थे अन्य रुड़ती लुड़ीर जीव अन्य लोड़ी जें पारसमनी नी जीव संतर ने समागाम जा ज्यव नो अर्यत अगनाने भूले जे बिजीव थे वच्त नीवड़ क्वच्टन नśmy गनान लेग जीव नितन पहलंबना सुधिनों हो यख़। अजन this पर आणनों भीसे ना भी जारे एनर इसा रूप बनाएने तो यह अगना नहीं क्या हुआ है सरस्प्राइज अजय बगत बगत तनोता काले खुब सरस्प्राइज कथा मा थी सार काठी ने एक मुद्दानी को एक वाद तमाई लगबो सेम थे गई याद पर्फेक्ट छे बहुँ सरस्प्राइज आमा आवे छे सम्मुद्र छे आतो यह माथी जेटलू आचमन करीली दू येटलू आपणने काम लागवानू आजे पूर पहलू तरंग अठ्यो तेर्मो सरू थसे धर्मदेवे स्रिमद भागवत नी कथा साम्बली अने धर्मदेव अक्सर निवासी थया आ प्रसंग आगल आपणे साम्बली सु स्वामिनरन हरे स्वामिनरन हरे धर्मदेवनी वात जेवी बिजी कोई वात न थी स्री मुक्तानंद स्वामी साक्सात ते वात ने उत्तम राजानी आगल कहे छे, धर्मदेवनी आ वात ने कोई जो सांभले के संभलावे, तो ते भगवानना धाम्मा वसे छे धर्मदादानी करेली आ वात सांभले, एतले के प्रेम थी सांभले, विश्वास थी सांभले, स्रद्धा राखीने सांभले, औने संभलावे तो ते बन्ने भगवानना धाम्मा निवास करे आतलू फळ आ धर्मदेवनी करेली वात नू छे अने वात बहुँ साची भगवाननी एक नानियवी वात एपन जिवनू आत्यांती कल्यान करवाने समर्थ छे, पन ए वात के वी होई तो गैकाल आपड़े वात करे वाचिक गनान ने, वर्तनमा उत्रेलू गनान वाचिक गनान दरेक पासे छे त्यारे, वर्तनमा जिवनमा वणायेलू गनान थोडू पन जो थई जै थोडू पन एक नानिये विवाद करी दो रस्याना एक महान चिंतक थया बहुँ मोटा संत थया जगत भरना फिलोस्फरमा जिनू बहुँ मोटु नाम सोक्रेटीज, एरिस्टोटल एवु मोटु नाम गुर्जी एफ तमे नाम साम्बलू अशे गुर्जी एफ एना पिता अने पुत्रनों बहु मिठो संबंध मुरुत्यूनी पथारिये अच्चानक पिता जतारया लागणी अतिसे छे आघात लागयों छे नाना बालकने पन खबर पड़ी गएक हवे मारा आथमा छेजनी बाजी छेल्ला समये पिताने वारमवारेने विननती करी आमा ये विवात आउसे बेवार के पिता जी तमे तमारू जीवन बहु दिव्यने भव्य जीवी गया मारे तो जी केटली मंजिल कापवानी चे के खबर नथी आगल केटला खाडा आउसे टेकरावाउसे वडाक आउसे आ जीवननी परिक्सा एवी छे के दुनिया नी एकजाम के भी होई पेला सिलेबस नकी थाई अने पची टेस्ट पेपर आवे आज जीवननी परिक्सा के वे छे पेला टेस्ट पेपर आवे न पची सिलेबस नकी करवानो सवारे जागी एटले पेलो टेस्ट आवे न पच्छी सिलेबस विचारों कामा सिलेबस कईो वापर वो गईकालनी कथानों वापर वो के गुरुजी ये कथा करिये ती येनों वापर वो स्रीजी स्वमें कथा करिये तो ये वापर वो जगतनी एकजाम येनों सिलेबस पेला नकी छे टेस्ट पछी आवे जे समझ्या तमे जीवननी एकजाम जगतनी एकजाम भहुतिक परिक्षा औने जीवननी प्रेक्टिकल परिक्षे माटलो तफावत छे पिता जी तमारू जीवन तमे पूरू करो छो क्रेंक तमारा जीवननों मेसेज मने आपो मरता मरता ये वृद्ध पिताए एक बालकने वाद करी तुँ कोईपन निर्णै सामबल जो कोईपन निर्णै 24 कल्लाग पछी करजे कोईपन सारो निर्णै करे क्ये खराब करे ताने जहे योग्ये पन निर्णै करवा पेला तु केटला टाइम ओछामोचो राग जे केटलो टाइम कोईपन निर्णै तारो तु आटली मारी वाद मानिस ने दुनियानी बद्धी उपधी माथी तु बची जैस अने मानस जो आटलो निर्णै करे धिरत्थी तोस्नु थाई अने ए मानस एना जीवन मा एटली क्रांती थाई एक महन दार्शनिक एक संत बनी गया पितानी आवाद हम्मेशा याद राखे कैक वाद उत्तावल मा करवा जाई नई 24 कल्लाक सुधी वेट करवानी जे त्यांस दिना मगज मा एकली बुदी फिल्टरेशन थयू एकली बुदू फिल्टरेशन थयू होई कि ए वाद चोकस दिशा माज आगल वदे अने परिणा महमेशा सारू जावे बोलवू छे कोईने कडवू के वू छे परिवार मा जगडो थाई वू छे कोईक नवू पगलू भरवू छे नवू साहस करवू छे पर आटलो समय वच्चे राखे एक नानी वाद आ जगत नी पन जो जीवने अखी जिन्दगी महान ता आपी सकती होई तो धर्मदेवनी वाद जे धर्मदा दय अंतिम समये पुतानात पुत्रों ने ज नई आ सत्संगना तमाम जीव प्राणी मात्रने कामलागे विवाद करी धर्मदेवे ए वाद जे सांबले अने जे संबलावे ए बन्ने भगवानना धामुमा निवास करे जे पच्छी तेने कोईपन प्रकारनों भः रहतो न थी धर्मदेवने वाद करता करता एकादसीनी रात विती गई भगवाननों अने हरी भग्तोंनों महिमा अतिसे निर्मल अने अतिसे सुखदाई छे श्री हरी जारे बन्ने भाईवागल संत था भगवाननों महिमा कहता हता क्यारे सुर्योदय थयो पची धर्मदेवे पोता ना पुत्रों नी साथे भगवाननों स्मरण ने ध्यान करियो पची राम प्रताप जी आदिक सर्व बंधुजनों सर्यू नदिये स्नान करवा गया हता ते स्नान करिने पाचा घेर आविया अने हरक्थी पोतानों नित्य विधी करवा लागया पची संहे पारणा करिया ब्रामणोंने तो पहले थी सिधाव आपिदिधा हता ते पची धर्मदेवनी पाशे आविने श्री हरिये कहिऊ आपने जे अत्यारे अभिष्ट होई ते में हर्सुल लास्थी करिये फरी प्रारतना करी आदर्स पुत्रनी फरज छे कि पिता अथ्वा पोताना परिवारमा कोईपन व्यक्ति होई एनों अंतिम समय होई तेरे आ वाद एक वार बे वार त्रण वार वारम वार पूछवी जोई तमारे कहिए क्येवू छे तमारी कोई इच्छा छे तमारी कोई भलामन छे भगवान स्रीहरे पिताजीने धर्मदेवने गईकाले पुछू छे आपने कथामा साइम बढ़ू आजे फरी ये वात आवी ये तात जे प्रमाने कहसो ते प्रमाने ज़ अमे करी सो अमे त्रणे भाईयो ये हाथ जोडीने एम त्रणे भाईयो ये हाथ जोडीने जारे कहिऊ त्यारे धर्मदेवना मनमा आनंद उत्सव छवाई गयो अने ते सहुना प्रत्ये कहवा लाग्या ये हरे मे जे जे वचन मनोरत करिया हता ते बधा मनोरत मारा त्यारे पुरा थे गया छे राम प्रत्याप जीने इच्छा राम जीए आपने परम सुख धाम कुरुष्ण तरीके ओड़क्या छे ये हरी पूरन काम भये मेरा जो जो मनोरत किये अब मोरा राम प्रतापरु इच्छा रामा तुमकु कृष्ण जाने सुख धामा धर्मदेवे कयू मारी बद्धी इच्छा मारा बद्धा मनोरतो पुरा थया छे मने ये महतु मारा बन्ने दिक्रावो मोटो राम प्रताप नानो इच्छा राम तमने उलखीले तमारू सरनू स्विकारीले ये बन्ने दिक्रावो ये तमने भगवान जानिली धा अवे मारे बिजी भलामन सो करवानी आना थी मोटी बिजी इच्छा कई होई सके केटली सरस वाद छे मुरुत्युनों समय डोक्टर डेडिया वेस्ट वर्जिनियाना बउँ सारा बउँ सज्जन अमेरिका अक्खाना ख्यात नाम डोक्टर एने केंसर थायू चोथा स्टेज नूस केंसर लंग्स नू पोते पलमोलोजिस्ट अता पन खबर न पड़िया ठाकर जिन लिला छे दुनियाना केंसर काडी सके येवो डोक्टर स्पेस्याल लिस्ट केटली तो मोटी एनी पोस्ट पन ये डोक्टर ने चोथा स्टेज नू केंसर नू लंग्स नू केंसर डिटेथ थायू अने रिटन जे डोक्टर होए ये लोको एक स्टेटमेंट आपी दिदू के मैक्सिमम बेथी चार महिना होए तमें काडी सक्षो वधारे नहीं पन भगवानना परम भक्त मारी आँक साम्याग घटना घटी जिटले क्यारे क्यारे कों कथामा लव छो आपने पन प्रार्तना करिये एकला बेठा सभा पची पचिये ने मने कईूक स्वामी मों तो भाग्य साली छू दुनियाना करोडो मानसो रोड उपर अकसमात्मा मरी जाई छिने खबर पण नथी होती कमें क्यारे मरवा नाथी दुनियाना केटला बेठा मानसो ने कई प्लानिंग करूँ होई मुरुत्यू सुधर्व उपर तो तक पण नथी होती ठाकुर्जी मारा पर केटली मोटी कुरुपा करी मने मुरुत्यू सुधर्वा माटे चार महीन आये पाचे पेष्यल एमना गुरुजी पोते जहिन हता एमना गुरुजी महुडिमा रे एमनों समागम करवा माटे एक माईनों गया एक मैनोयमना गुरुजी नी साथे आस्रम्मा रया साधू जेवु जीवन जीवे पो तानी पत्नी साथे पन सांजे सवारे वात नहीं करवानी मेडिटेसन ध्यान समये संसार मा केवु जीवन जीवी गया मारे घणा समय भगवानी केक लिला मानो के कुरुपा गणो जेने बे चार मैना जीवानो तो लगब अढ़ी त्रण वरस जीवा पचितो बहु सारू जीवा औने छेल्ला स्वास सुधी पचितो पाच्छ बेर इन्ष्ट्रो कायवाने केट अमना अपना गुरुकुल परिवार ने एक बहु सारा भगत एतलांटा वाला जगदीश भाई दरजी कथा सांबले छे आखो परिवार महरादना भगत छे अमना रदैनी केक बिमारेन लिधे दवा खाने गया पाचा घरियाएवा पाचा फरिवार तातकालिक दवा खाने गया आजे फरिपा चायवा छे बधा भगतोंने मारी विननती क्या आपने बधा महरादने प्रार्तना करिये खुब सारा भगवानना भगत छे अने रदैनी बिमारी ब्रैननी बिमारी आबधी एवीच एक जल्दी पकड़ाती जन थी तो बधा भगतों महरादने जरूर प प्रसंग आवे छे, तो निर्वीग नरी ते प्रसंग बुदो पूरो थाई जाई, यमने पन महराज सरीर नू सुखापे, सत्संग नू बढ़ापे, भगवाननी भक्ती सेवा करवानू बढ़ापे, यमने मनेक पुस्तक आपू दलाई लामानू, केवी रिते मरवू, एना पर दलाई लामानू, अंग्रेजी मा एक पुस्तक एक वार वाचवाजेवू जे, तमे ओनलाईन लक्सो, बोव इंटरनेशनल फेमस पुस्तक ची एकजेट मारी पासे नाम न थी, एकले बोलतो न थी, मुरुत्यू केवू होँ जोई, डेथ केवू होँ जोई, सात प्रका परिक्षा आपी ने आवेला बालक ने खबर पड़ी जाए, सों खबर पड़ी जाए, के मारा पचास आउसे, के साहिठ आउसे, के सित्तेर आउसे, वो आगल जैसके नहीं जाओ, खबर तो पड़ी जैना पड़ी जै, एम मुरुत्यूनों समय आवे छेने त्यारे मानस ने पोतानों आखु जीवन सामे देखावा लागे जे, मर्ता पेलाईने खबर पड़ी जाए छे, के आवे उन लोढ़ाना दर्वाजे थी जैस, उन सोनाना दर्वाजे थी जैस, उन रकमा जैस, के भगवानना धाम्मा जैस, अरिभाई कोठारी, अरिना अस्ताक्सर नामनेमन भगवानना भक्त, संत जेवु जीवन जीवे, मुंबई मा नेमित गिता उपरनेमना प्रवचनों, बहु आदर्स भक्त, बहु साराइक भगवान कृष्णेना भक्त, यहने अच्चा नकज, एकदम हेल्दी हताना, अच्चा नकज, शरीर मा कैंके वी बिमारी थे, कैंके वो रोग थयो, एले तात कालिक डाइगनाईस थयो, कैंके वे बस कई नक्की नहीं क्यारे जतुरेवू पड़े, पड़े, पना तो बहु भगवानना भक्त हता, यहने पोते मृत्यूना आगला दिव से, अच्चानक मृत्यू आईवू, यहना आगला दिव से पोताना मृत्यूने सुधर्वा माटे प्रामानिक प्रयत्न पूरे पुरो केरो छे, मृत्यूना आगला दिव से, यहने कागल लख्यो, आम हललता चलता एकदम एल्दी हता, पनके वो रोग डिटेक्ट थयो, के जे क्यारे सुथै कई केवाई नहीं, बिजे दिव से, भगवानने स संभारता एमने देह छोड़ियो, पने पत्र एकलो बुदो प्रेरणा आपी जये वो पत्र छे, एकलो सुखद मृत्यू होई छे भगवानना भगतनू, मे घणिवार अमनात कथामा वाद करी हती, के बद्धी जग्याई तमे आगुपाचू करी सक्षो, ओगणिस्वीस कर सक्षो, पने एकज एवी जग्याँ छे, नो करप्षन, एकज जग्याई वी छे, हंड्रेट परसंटेज एक्यू रशीच छे, तियां कई मृत्यू, एहसो गाम मा, सेम मा, केक्रु सेमा, विहारी लाल जी माहरा जे सरस्ट लख्यूच, आवड़े स्रीश आखो, एटलू सर उत्धो जो, हसो गाम मा, सेम मा, केक्रु सेमा, हसो खेद मा, वहुश रश्त में, गाम माँ एसो, के सिम मा आसो, खेतर मा आसो, के पछी, खेतर नी बार आसो, पने एकवार काल आउसे ने, तो हिकाल तमने छोड़वानो नथी, यहनी एक्यू रशी, ए वस्तमा ची कोई छटक तो इनेविटेबल छे वस्त डायो मारस विदूर नितीमा विदूरजी लग्हों के दीव से एवुज काम करवू जोई है गे दीव से एवुज काम करवू जोई है तो रात्रे सांती थी उंगावी जाई जीवन दर्म्यान एवुज कर्म कर्वू जोई है दिवसे एवु काम कर्वू जोई है कि रातरे सुवा जाए तो उंगावी जाए विदूर निती नी सर्वात बहुँ सारो ग्रंचे बगता एटलो गजबनो ग्रंचे क्यारेकी वाचवाचे होचे कतामा बदा लोकों ने बहुँ प्रेरणा मले वो ग्रंचे श्रीजी महारादी मान्य राखे होचे निती सास्त्र तो बहुँ जीवनमा अडेवा प्रेक्टिकल सास्त्र निती सास्त्र ले प्रेक्टिकल सास्त्र दिवस दर्म्यान एवुज काम कर्वू जोई रात्रे उंगावी जाए अने जीवन दर्मियान एवाज कर्म करवा जो ये के सुखे थी मृत्यू थाई जे काले करवू छे इनी सर्वात आज थी करवी पड़ से ए जनम तुझे अनमोल मिला बरबादन कर बरबादन कर जो पहले कि आसो मिलता है फरियादन कर फरियादन कर फरियाद करवानी वाद छेज नहीं आपने जे वैवू छे एज आपनने मले छे वैवू छे बाजरो औने चोखानी आसा गम्मेतली राखी सुए शक्यज नथी छे छे सक्या एतला माटे जिंदगी हसावे अने जिन्दगी रड़ावे तो मानवो कि हवे सारा कर्म करवानो समय आवी चुकियो छे धर्मदेवनू आ अंतिम समयनू उदबोधन तमने अने अमने कितली बधी प्रेरणा आपी जैमना मन लगे स्वामी राम सुकदास जी महराज उन काड़ी सेगदी स्वाची से स्वामी राम सुकदास जी महराज गंगा ना किनारे रेनारा गंगा जेतलू पवित्र जेनू जीवन मुतों बव नजीक थी यमना प्रवचन सवारे चार वगे चालू थता यमना चार वगे ना सवार ना प्रवचन मा बेनोने एंट्री नई आखी जिन्दगी जे साधुय पोता नो फोटो पाडवा दिदो नथी आखी जिन्दगी गंगा ना पाणी जेतलू जेनू पवित्र जीवन गणातू एवा ये संथ गंगा ना किनारे रेता बराबर गिता आश्रम चे त्यामनो प्रवचन सवारे थतू पण एमने जे वसि नामू लग्यों जे जिम ग्रहस्त वसियत नाम विल करेने ये वसियत नामू एक साधुनू मृत्यू केवू होई एक साधुनू जीवन केवू होई त्यारे आपण्येम थाए कि मुक्ती एनू जे नाम जे आनंद साथे भगवाननी प्राप्तिना उमंग साथे देहने छोडे ब्रह्मानन स्वामे कयूचन गुरुजी घणिवारा कथां वात मरना मरना सव कहे मरना न जाने कोई मरना मरना बदा केई छे पन साचू मरू ये छे फरिवार मरू न पड़े नू न मुक्ती बहुस सरस्कोई लख्यू छे जो समय और समझ खुस किसमत कोही एक साथ मिलते है समय और समझ खुस किसमत कोही एक साथ मिलते है अक्सर हिंदी समझो जाने अक्सर लगभग अक्सर समय पर समझ नहीं होती है और समझ आने पर समय बीत गया होता है तमें बदा भाग्ये साली छो कि आपड़ी पासे जी सरीर चाले छे हरी सकिये छे आपड़ू जीवन थोड़ू तंदूरस्त छे और येवा समय आपड़ी आ कथा सांबलिये छे भगवाननी भक्ती करवानी आपणने इच्छा थाई छे तो बस डायो मानस ए छे एवू जमवू न जुए मानसे एवू न जमवू जुए जिनाथी रोग थाई और मानसे एवू बोलवू न जुए जिनाथी जगड़ो थाई मानसे एकलो एवू खर्चन करवो जुए जिनाथी देवू थाई और मानसे एवू विचारवो न जुए जिनाथी टेंसन चिन्ता थाई निती शास्त्रना नीमो जो तमे एक तो एसीडिटी होई और हेलोपिन्या मर्चा भावता होई और इपाचो रात्रे मर्चानु भरेलू श्याक खाई पसे त्रणे भुवन मा हाँ कार मचे सवारे हाँ आकी रात पस्ताई ए उंगे निन बिजाने उंगवा दे नहीं डाइबिटीस होई और जले भी गले सुदिखाई सुन थाई येवू जम्वू न जो ये जनाती रोग थाई येवू बोल्वू न जो ये जनाती जगडो थाई गणानी भासा जानी एच्छे ना पड़े नती मानस जो सब्द विचारी ने बोले ने सब्द तो आ जगतना मुट्टा भागना प्रस्णो ओटोमेटिक स्वल थाई जै शब्द सनगारे पण छे सब्द सलगावे पण छे सब्द ज्योत पण छे सब्द ज्वाडा पण छे आ सब्दने जो अमुकरिते वापरो तो ज्योत बने केतलाना जिवनने जड़ावी दे अने आ सब्दनी बिजीरिते वापरो तो ज्वाडा बनी जाए केतलाना जिवनने खलास करी नाके सब्द सनगारे पण छे कोईने राजी करी दे अने सब्द सलगावे पण छे द्रोपदीनों एक सब्द कयो सब्द आंधला नातो एक द्रोपदीनों सब्द दुर्योद्ने क्यो शळगाएवा खबर छेने नववानू भाई मरी गया नववानू बराबर तो येनी तरस छीपी नईक नई मरी जाओ कालकोने मारी नाखो खबर छेने एवु न बोलो के जगडो थाई एवु न जमो के रोग थाई एवु न खर्चो के देवु थाई और एवु न विचारो के जेनाथी चिन्ता थाई एकला माटे धर्मदेव कृत कृत्य थया छे के बस मारी इच्छे तो बदी पूरी थलिगई जे करवू जोई जे करवू घटे ए बदू में करीली दो हवे मारों कोई मनोरत अधूरो न थी पोताना पुत्रों सामे बेठा छे पोताना पुत्रों मा एक तो साकसाद भगवान छे जनी ओडखान धर्मदेवने थई चुकी छे ए पिता केतला भग्य साली गणाई भगवानने संभार्वा अंतिम समये जुदी वात छे भगवान याद आवे मुरुत्यूना समये ये बवव सारी वात छे पन भगवान पोते जेना खोडामारेमा होई जेनी पासे बेठा होई औने जेने उलखाय गया होई जेने मली गया होई ए व्यक्ति केतला भग्ये साली किया होई के मर्या पछी पेली वात बहु सरस्चे ने आपड़े त्या कैदो एक गुजरात नो सामान्य घर नो छोकरो एने सारू भणेलो जोब सोधे पन जोब मले ने एमा एने कोल आएवो विप्रो नो बोंबे माईनो इंटर्व्यू विप्रो कम्पनी खबर ने विप्रो नी सारम सारी पोस्ट माटे नी चांस छोकरा ने पण सामान्य गरीब घर ना छोकरा ने अरमानो बौँ उच्चा उच्चा के चालो बया मेनत सारी करी थोड़ा सारा कपडा सोधी बोधी ट्रेन मा सारी टिकीतले बेशी गयो वापी थी एक मानस चेडो एपणी नी सामेनी सीट मा बेठो बन्ने जिना वातो करे छे वापी थी मुंबय आउत तो वार लागे नहीं थोड़ी आर मा मुंबय आईउ बन्ने प्लेटफों पर उत्रिया वाद चित घणी थई कपड़ा उपर थी एका बिजाने खबर पड़ी जे बया सामान्य घर नो चे ना आती कोई सम्रुद घर नो चे यले पेला सम्रुद घर ना है आए डाया सज्जन छोकरा ने बेतन वार कईू ट्रेन मा पन वातो तारे कई कामकाजो चेजे आपड़ी चिंता न करतो खजे लेल ट्रेन माथी उतरता उतरता पेला छोकरा ए किदो साइब तमार운 काड खोई तो आपणे पेला खीसा माथी काड काढ्यों अने काड माने वाती हुँ त्य ehkä विपरेनों मेनेजर हो तो सहा विपुरू मा छो हा ककाम चे तार आजे क्योए इंटर्यू छे हा हुँट लेवानों छे बोलने सु काम चे सहाई वुँल इंटर्यू आपका जावू छो सो के दो हुँल इंटर्यू आपका जावू छो ने कि कि दो साढा 4000 मान शो演्स सिजन लेवानू छे जेने सवाल पुछवाना छे येनी साथे चार कल्लाक ने मुलाकात थे ट्रेनमा अवे छोक्रों केपलो निर्भई थे जाई अलपेस बगत बाकी इंट्रियुत तमें आयपू उसे न पेली वखात के न तू आयपू के विरीत आयपू तू खबर छेन तमने इंडिया मा थर थर धर ध्रूद दा होए हाँ अमारे त्या गुरु कुल मा छे ने पगत एक वारू इंट्रियु लेवा बेठेलो पच्छी में के तो आधन्तो नाक कराए हाँ बिचारा इंडिया ना युवानो होए एक पेलो हूँ के आपड़े बीस ना पीटी पीटीसी ने सिख्षक माटे ने पीटीसी थे ने आयवा होए बिचारा पीटीसी परणवानू तातकालिक सर्टिफिकेट मोन्टू परणवान आपदू तमारे पदू पीटीसी युवान युवान आउ के लोकों के वेलो परणवान तो पच्छी बीसीय करे पच्छी डिगरी ले डबल डिगरी ले पोस्ट ग्रेज जीर थे केतला वर्सों ने करता पीटीसी तातकालिक जोब आब आजो जोब ने आब आजो फ़ल पन बहुत डरी जाए मानसो खरे खर रडे इंगलिशना टीचर तो रडे के स्वामी मारे घरे कई न थी मने पगार नहीं आपन तो युवान शर्विस करवा ये टेम राखी लो ना आपने के यम थोड़ा रखाई पन जिने मेनेजर पोते मली गएो ट्रेनमा मली गएो चार कलाक मुलाकात थाई एका बिजाने थोडो सम्मन थही जाए आखोनी ओलखाण थही जाए अने पेलाने रहम था एक बिचारो डायो छोकरो, सज्जन छोकरो, गरिब घर्णो छोकरो, तारे का एक मुंबई मा तकलिफ होए काम काजी के जे, अनि छोकरा ने खबर पड़े जहां जाओचू, जहे काम माटे जाओचू, जहे मने प्रस्ण पुछवानोंची, एज आ छे, एने डिसिजन लेवानोंची, एक एटलो निर्भई थाई जहे, धर्मदेवने खबर छे, कि आलोक औने परलोक नुँँ सुकान जेना आत्मा छे, मारा मृत्यूना समये, मारा आत्माने, मारा सरीर माथी काधी, औने पर्मात्माना चरण मा जे बिशारनार तत्व छे, मारा मृत्यूना मृत्यू बनी एकले काल नापन महा काल जे छे, एप पर्मात्मा मारा चरण मा बेठा जे, एपिता धर्मदेव कितला निर्भई होई, सहच्छे ने, कितला निर्भई होई, आनंद छे धर्मदेवने, सुलक्यू, धर्मदेवना मनमा आनंद उत्सव छवाई ग प्रसंग छे थोड़ो वाची आपड़े स्वामिल्याण हरे हवे कोई वातमा न्यूनता रही नथी आप आविया एतले बधू पूर्ण थाई गयू छे हवे जे अमारो बधो वन्स छे ते बधा आपने भजसे ते थी ते समग्रनो आप उद्धार कर जो एवू वचन हवे मने आपो मुरुत्यूने आड़ा सात दिवस रहया छे तेमा आपनू ध्यान गणू वधारे थाई छे एवू उपाय अत्यारे मने कहो एम कही पोते भागवत कथा सांबलवानी इच्छा जणावी ते थी बधा भाईयो ततपर थाईने तेनी तैयारी करवा लाग्या आमा आयवू मुरुत्यूना आड़ा सात दिवस रहया छे धर्मदेवने खबर पड़ी गए सत्संगी जिवनमा आ कथा आवे छे धर्मदेव पोते ग्नानी हता धर्मदेव ग्नानी हता सास्त्रोंना जानकार हता तमनेम्थशे धर्मदेवने सात दिवस नी खबर क्यम पड़ी तो आपड़ा सास्त्रों मा घणा बधा लख्या छे मुरुत्यूना चिन्हों सत्संगी जिवनमा जिनी कथा विस्तार्थी आवे छे घिनो दिवो सलक्तो होई घिनो दिवो घिनो दिवो सलक्तो होई दिवानी वाट संकोरे अने उल्वाए जाई घिमाने घिमा एनी सुगंध फूटे खबर छे घिना दिवानी सुगंध नरी आखे बंद थाई जाई और नरा नाक्ती बंद थाई जाई तो समझवू के एनू आठ मा दिवस एनू मुरुत्यू थसे सत्संगी जिवन मा बदा लक्षणो लख्या रातरे सुतावेन स्वप्न आवे स्वप्न मा पोताना पडचाया मा छिद्रो देखाई, काणा देखाई तो एनू मुरुत्यू वो नजीक मा जे आव ने करिये है ना करता भजन करू आप कथामा घणा लोगो प्रयोक चालू करी देपाचा काण मा बे आंगली नाखे एकले एक अवाज संबलातो है जिने प्रणव ध्वनी की दो सुकी दो अपड़ा दरेकना काण मा बे आंगली तमे नाखी दो तो एक म्यूजिक एक रिदम एक ओम ध्वनी जिने प्राण वायूनों अवाज केवा मावेच ये प्राण आपड़ा सरीमा संचारन चालू छे एकले आपड़े जिवी येची नी प्राण बन थिजए ये प्रणव ध्वनी जुना समय मा लोको प्राणायम दोरोज करता येकले लोको नुबव दरोज नो होई आपणे पची आवी कथामली इन पची रात ना दस वागे करवाजे खादो बहु होई तो ये कानमा बन तो ही जे क्यारेक येले कानमा बे आंगली नाखे येने पचे ये प्रणव ध्वनी जो न संभलाए येने तो येनू एकत दिवस मा मुरुत्य अटले छलो दिवस छे मानी लेव शास्त्रमा बहु आवा लक्षणो लख्या चे मृत्यो ना चिन्हो पणि दरोज जे प्राणायम करता येना माटे नी वाद छे दरोज जे जागरू तो येना माटे नी वाद छे आपड़े ता रोडपर हामेज मृत्यो येनो ती आओ तो आ ट्रक माथे जाओ ते इंडिय आमा तो बोलो देखाये जे का नहीं तो ये आपड़े सावधान थे येची छेलो दीवो शे तो भगवान बचाव एटले बार नी कलिये चे बाके आव्येद नही आसीद्वत क्येवू लागे तमे टेकसास नू ड्राइविंग जोयूक ना जोयू डर लागतो तो थोड़ गणो रेडबुल सिटी जहां इब दा काउबोई नू सिटी के वाए न रोडियो गयम रमनारा टेकसास नू ड्राइविंग एटले पगद अमे तो रया चीन डलास मा क्रेजी ड्राइविंग त्यानू पैसा वाड़ानू सिटी के वाए नामे आपड़ नूजर्सी गये तो डर लागे बू जल्दी चलावी न सके त्यानू यह उचे आसी अलपेस भगत खरेखर काऊच पूचो भगत नूजर्सी पूचो भगत नूजर्सी वाड़ा चीन डगले पगले आवे छे आतो ठाकुर्जी आपने बचावे छे पन मारे जे वाद केवी छे एतला म अटे धर्मदेवने खबर पड़ी गई छे अवे मार पासे साथ दिवस जेतलो समय चे वधारे समय न थी मने भगवाननी कथा भागवत जीनी कथा तमे बेसारों संभलावो खुब सुन्दर प्रसंगावे छे जेमा स्री कृष्ण भगवाननना अननंत चरीत्र रहिया छे एवा भागवत नी सब्ता कथा नो आरंब करावियो ते समय पितानी इच्छा जानी त्रने पुत्रों तातकलिक विवस्था करी मंडब बांधि दिदो आसपास बदाने आमंत्र नाय पूपन सवाल ये हतो क्या कथा वाचे कौन एमा एक सुन्दर प्रसंग बनियो ते समय ब्रामन ना वेशमा सुकदेवजी स्रीहरी नी पासे आविया स्वयम सुकदेवजी जे वर्णी ना वेशमा साधार्ण नाना होय तेम किसोर अवस्था वाला हता वर्णी जे वो वेश हतो किसोर अवस्था आपडे त्या किसोर अवस्था एतले 16 वरस नी अवस्था सुक्देवजी महाराद माते लख्यू त्वम दिवस्ट्य वर्षम सोल वरस नी उमरना सुक्देवजी अने सोल वरसेमनो जन्मत हेलो सोल वरस सुधी माताना गर्भमा रहेला सुक्देवजी नी कथा सुक्देवजी येतले महराज भगवान ना परम भागवत परम वितरागी संत स्रीजी महराजने सुक्देवजी प्रत्य खुबज भाव अचनामुरत मा ज्याजया साधू संतो माटेनी वात आवे चे त्या सुक्देवजी ने महराज अच्चूक याद करया त्यागी संतों माटेना आदर्स जीवन मा स्रीजी मारेज सौथी स्रेष्ठ मा स्रेष्ठ सुक्देव जी ने राख्या सुक्देव जी ने कथा केवी छे स्रीमत भागवत मा तो ये टलू सरस्वरणन छे यम प्रवरजंत मनुपेतम पेत कृत्यम द्वेपायनो विरहकातर आजुहाव तम पुत्रे तितन्मयतया तरवो भिनेदुह। तम सर्वभू तरदयम मुनिमान तोस्मे पिता भगवान व्यास छे व्यासना सास्त्रमा पाँच नाम छे व्यास एकले विस्तार करना रा एक वेद हतो वेद एकले सम्रुद्धिनो खजानो सोपेन होवेर एम लखे के भारत पासे आतलो अमुल्य खजानो छे दुनियानी सवती मोटी सम्रुद्धिज आ छे जर्मननो कवी गेटे मैक्स मुलर वेद विसेजे लखे छे अपना वेद एवाद एतला सम्रुद्ध वस्तु छे पन आपनने खबर नथी वेद सुझे पन एटलू दिव्य ग्नान कल्यूगना मानसो के विरिते पचावी सके एतला माटे भगवाने पोते प्रगट थाई कला रूपे अंसरूपे इवेद ना विभग करिया चार विभग करिया वेद ना जे चार विभग करिया एटले वेद नो विस्तार करो एतला माटे नूँ नाम पड़ू व्यास एतला माटे ने कहवाई वेद व्यास समझी गया तमे एमनू एक नाम छे द्वेपायन कारण के परासर रूसीना दिकरा हता द्वीपुपर यमनो जन्मतों येटले द्वेपायन नाम पड़ु सरीर मा काडा हता येटले येटले नाम पड़ु कृष्ण येटले बधा नाम एक साथे पन बोलाई कृष्ण द्वेपायन व्यास तो आपन ने थैं मूल नाम सुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ कि जे पुत्र ना मोहमा भगवान पढ़या भागवत कहे जे पुत्रे तितनमयत या तरवो भी ने ziehen पुत्र ना मोहमा पिता भगवान चे छता पढ़ी सक्या पन पुत्र येटलो ग्नानी हतो पुत्र येटलो प्रबुद्ध हतो आजनो जनमेलो बालक एने पोतानोतो मोहतडो पितानो पन मोहतडो तम सर्व भूतर दयम्मुनी मान तोस्मी कथा केवीच आखी सुकदेवजीनी वात आवी एतले आपड़े थुड़ी जानी लए गणाने खबर न होई सुक एतले पोपट थाई संस्कुरूत मा भागवतना गणानी संत्वा वात करे छे में गणिवार सांबली चेटले कवचु मूल भागवतमा वात नथी आवती पन कोई सास्त्रमा अहसे काणिके गणा सारा सारा संतोपन आवात करे छे अमर नाथमा भगवान सिव जी एक कायमने माटे भगवाननी कथा करे छे सीव अखंड भगवानी कथा करे छे औने पार्वती भगवानी अखंड कथा सामबले छे आमा घणा बधा सास्त्रो प्रमानीत छे बराबर शीव एकले कल्यान अनोर्थेव थाई जे कल्यान जेने पोतानू कल्यान करवू होए ने अखंड कथा वारता चालू राखवी पड़े तोज ये सीव स्वरूप थाई तोज ये कल्यान सुधी पोची सके कथा वार्ता विनानों जीव कल्यान सुधिप मोची सकतो नथी अमर नाथमा पार्वतिनी खुब इच्छा आती मने कथा भगवानना दिव्य चरित्रों संभळाओ सिव जी एक यु देवी भगवाननी कथा संभळवा माटे पात्रता सिवाया कथा संभळी नसके एकले तुँ सावधान थाई एकागर चित थाई अने मारी सामे बेश उतने कथा संभळाओ एकले आजे पन लोको केई चे त्या कबुतर ना रूपमा बेकबुतर जोवा मले छे उन्डी गुफा मा हिमाले ना एकला उचा प्रदेश मा अमना जमे विच्रणमा गया हता कोईक महान छे चे अने छेज आतो आखी दुनिया स्विकारे छे अने स्विकार सेज कारण के तमे बो अभ्यास करो न थी आमे तो आद दरोजनो अभ्यास करवा नो अपने केलों अंगरकोट नू मंदीर कंबोडिया नू तमें एनो इतिहास क्यारे वाचोत खबर पड़े बराबर इंदोनेश्यामा हिंदू टेंपल ना इतिहास वाचोत में तो खबर पड़े केतला हजार केतला हजार आपना भारतना रामेश्वर्नो गुरूजी साथे में गया इतिहास वाच्ता वाच्ता गया तियां बदू जोयू इतली वस्तु सत्य छे शास्त्र पणे मां सम्मत छे अत्यारनों भहुतिक विग्नान पण वेवाच्मां सम्मत थयू छे बहारत एक दुनिया नो कोई अलोकिक देश छे विभूती तिया आवे छे भगवान ना अउतरो तिया आवे छे भगवान ना परम भगतोपन तिया थाई छे परना कल्युग नो प्रभाव छे एकले भारत नो एकलो वर्चसव अस्तित्व एकली दिव्यता आपन ने देखाती ना थी अनि एकला माट एक कजा देश छे तिया जो भारत माता के वाया आम जोगतो बाकि कोई देश ने माता के पितानो लेबल लागे अमेरिका भाधर बोलाई बोलाई आसित्वगत दुबई मधर बोहारू लागे आम बोलिया तो आम बेन जेउट नाम सेट थे जये बराबर दुबई माता पन तो ये बोलाई दुनियाना कोई देश माटे देशनी संस्कुर्तिमा आविरिते आपड़ा सास्त्रों मा स्रिमत भागवत होई कि आपड़ा सनन्द संतोना किर्तन होई येमा भारत देश माँ जन्मनों खगोल भुगोल नुँ वचनाम रुद छे भारत देश माँ जन्मनों केट्टो बदो महिमा लख्यो छे श्रीजी महारज एतला माटे कईउ के मोक्सक छेत्र छे त्या मनुस्ष्यने मोक्स मलवानी आसा वधी जाई छे मोक्स धाई सक्येवी सक्येताव वधारे छे पन दुखनी वाद आचालू कथानो प्रसंग छेतले कव गणा लोकोने नथी खबर वोती एकले कवच दुखनी वाद बद्दीज वस्तु आपना मगजमा समझाए अमेरिकाने गुजराती मां अमेरिका केवाई अंग्रेजी मां पन अमेरिका केवाई जापानने गुजराती मां पन जापान केवाई कोई पन लेंग्वेज मा जापान ये जापान अज़ दुनियानों एकक जेवो देश जे गुजराती मा भारत के वाई अने अंग्रेजी मा इंडिया के वाई केम आउ अंग्रेज वे बव आपड़ी संस्कुरुतीने खलास करवा माटे 1100 वर्स करता पना देश गुलामी मा रयो एतला माटे आपड़ा देशना मंदिरो आपड़ा देशनु वेदोनु ग्नान आपड़ा देशनी दिव्य पवित्रतावो खलास थे गई अडिशो वर्स पेला एक अंग्रेज नो लखेलो लेटर हमना रिलीद थयो छे जो मने मलसे तो लावीस मने जो क्या करीब बगते मोकले होतो पन त्यार मारी पासे छे ने पन एक जेट ना सब्दो भारत देश मां भर्वा आवे अने भारत थी अंग्रेजो ने लंडन मा एक मेसेज मोकले छे लेटर लखेन मोकले छे कि आ देश एतलो बदो समरुद्ध हुँ जोई रहे हो छे कि आ देश मां एक पन गरीब उमने जोवा नथी मलतो आ देश ने तोडवानी कोई सक्यताद नथी एतलो समरुद्धी थी हैरो भैरो छलका तो देश छे सोने की चिडिया जे केवाई ने पने केम तुट्यो आपणा मान सोये आपणने विदेस वालू लागिए विदेसी संस्कुरुती आपणने वाली लागि विदेसी कल्चर आपणने वालू लागिए आपणी पासे जे हतु आपणने जे मलू हतु आपणा संतो, आपणो पवित्र धर्म, आपणा पवित्र विचारो, आपणा पवित्र आचारो, येने आपणे भुली गया, अने एनू परिणाम आपणे भुगविये छी अमर नातनी वात आवी, एतली में तमने वच्चे अवांतर वात करी, आपणे भारत ना छीए, भले तमारो पासपोर्ट अमेरिकन थाई, पन रदय अमेरिकन ना करता गणा लोको ना घर अमेरिकन कल्चर ना जोये छे, कुरुजी वात करे छे घणिवार कथा मा, लोको अरक थी केता, अमारो छोकरतो गुजराती बोलतोर नथी स्वामी, अमारो छोकरतो स्वामी रोटली स्याक न खाई, इतो अमेरिकन खावानु जोये ने तो, गवरव थी वात नथी एक धाकणी मा पानी लए इपची मोटो थाई इसु पित्री भक्त थाई कि फादर्श्डे उजवतो थाई आपड़ी संस्कृती केतली दिव्य छे अमर नाथ मा भगवान सिव पारवती ने कथा संबलावे छे दिव्य रूपे बन्ने कभुतर ना रूप मा तियां होई छे लुको जाने छे कोई तियां प्रदेश मा हाजर न थी ए समय मा सिव जी तो ध्यानमा चे कथा संबलावे छे अखंड और वक्ता ये स्रोता कोण चे केवा छे ना करता हुँ कथा मारा माटे करूछु स्वांतह सुखाय तुलसे रगुनाथ गाथा अपड़ा गुरुजी पन बहु सरस्वात करे छे ब्रह्मसत्र ने कथा मा क्या कथा हुँ मारी जातने संबलावा माटे करूछु आम मानीने कथा करवी जोईए सुखदेव जी ए समय मा एक पोपटनु रूप लईने एक पोपट त्या हजर छे सिवना मुखेती प्रगड थेली एक कथा पार्वती सांबले छे अने साथे साथे पोपटना रूप मारे हिलक पोपटनु बच्चु पन सांबले छे पार्वती उँगी गया वक्चे वक्चे होका रो देता हता पणवे पार्वती उँगी गया जोले चड़ी गया सिव कथा करे छे बहु सारी कथा आवे, बहु सारी वात आवे, यतले पार्वतिनी जग्याए पेलू पोपटनू बच्चु तनमाई थाईने कथा सांबले चे यतले होकारो देवा लाग्यू ये होकारो देए छे, आम बहु लाम्बू चायलू सिवजी एक वार धिरेरे नियत्र खोईला पार्वति जीनू तो माथु यक्दम नमी गयू छे उगमाज तारे याँ छे, सिवने थिवू आम होकारो कोण देए छे सिवजी नजर करी पोपटना बच्चाने जोयू, नक्की करिवाने बाली नाखो, खलास करी नाखो, त्रिसूल आत्मा लिदू, पोपटने खबर पड़ी गए, जे त्रणे लोकने सलगावी सके, मने सलगावता वार केकली लागे पन सिवनी कृपाथी दिव्य ग्नान भगवाननी कथा सांबली, अमरुत समान कथा सांबली, इपोपटनू बच्चु त्यां थी ओड्यू, सिवे मारी नाखवानो संकल पकरो, मारी परमिसन वगर कथा सांबली, क्रोधना देव ताचे एपोपटनू बच्चु उड्यू, ए समयमा, संध्या समयमा, व्यासना पतनी, घरनी बार उभाँ से पोपटनू बच्चु सिवनी कृपाथी कथा संबलवाने प्रतापे, दिव्य गनान मलवाने प्रतापे ने त्रिकाल गनान थाई गयो छे आ व्यास भगवान ना पतनी छे एतले मारी रक्षा एक भगवान व्यासत करी सके बिजो कोई न करी सके सीवती बचवा माटे इपोपटनु बच्चु सुक्सम बनी व्यास पतनी बार उभाचे एना मोढामा स्वास्थवार अंदर जतुरे उदरमा अने एना उदरमा ए बच्चु पोशायू पुत्रना रूपे पने ने डर लागयो क्या संसार मातों माया सिवाय कई छे नई आ जगत मा जेजे जनिम्या इमाया मा फसाया माताना उदरमा आयोपन अवे बार नथी निकलू बले उदरनी वेदना आ पीडा आ दुख सारू छे आना करता जगत नूँ सूख एतों मने भगवान थी दूर करशे एतले अखंड भगवान नूँ ध्यान स्वारण करी माताना पेटमा सोल वरस रहया भगवान व्यास जाने छे ये पन भगवान छे डिव्य रूपे पुत्र ने कईू छे कि बेटा अवे तारी माने मुक्त करतू पेटमा रहेला सुकदेव जी ये पिता जोडे वाद करी आपदी वाद बदा मापकर जो कोक ने मगबुद्धी साली मानस ने आपदू मगदमा तालो बेहे हुँ न थी ये ने थे काओ क्या मसे बराबर अवे अत्यार मों मेडिकल साइंस आपने समझाई आ हाट आखो आपड़ू ट्रांस्प्लांट करे ची आपने मगजमा उत्रे इन उत्रे ता आतो बदू आबदी दिव्यक अथाओ अत्यारे विग्णान स्विकार्थू थयू छे आपड़ी संस्कुरूती माटे अत्यारे विग्णाने आपेला स्टेट्मेंट तमे जो वाचोने व्यास जीने पुताना पुत्र सुकदेव जी माताना पेट माथी कहे चे पिता जी वाहराओ पन एक सर्ते मने जगतनों डर लागे छे महाजा थी अदरू छे आप माया मने स्पर्सी जै बेटा मारू वचन चे ताने नई स्पर्से वुँ भगवान चे जाने छे पन तारी माताने आपढ़ी मुक्त कर त्यारे सुकदेव जी माताना गर्भ माती निकलता पेल अने कदाज भगवान ने भुली जाओ तो व्यास जी मंजूर थया बेटा वांदो ने पन निकल तु बार अने सुकदेव जी महाताना पेट माती प्रगट थया अने चालता थया दोडवाज लागया पिता व्यास नेम थयू थोड़ी वारतों अमने मल अमारी सामूतो जो अने सुकदेव जी भागया एनी पाचल व्यास जी दोडवाला लागया व्यास व्रुद्ध हे सुकदेव जी यवानले सोलवरस न उमर एक था सुमत भागवत मा लखानी पिता भगवान चे वेदो नु जैने दिवय ग्नान छे, वेदो नु जैने विस्तार करियो चता पन पुत्र ना मोहमा पड़्या, पुत्र सुकदेव कोई केवा महान छे, दिव्य ग्नाने करीने एवी दिव्य स्थितीने पामेला छे भगवाननी कुरुपाथीज, पर भगवानना चरित्र ये एने आ जगतनी मोट्टाम मोट्टी मोह औने ममतानी माया इना थी पन मुक्त करी ए सुकदेव जी पोते किसोरवस्था वाला वर्नेना वेस मात्या आयवा, जेमने स्रीहरीय स्वतंत्र गती आपी जे, भगवाननी कुरुपाथीने स्वतंत्र ता मली चे दिव्य रूपय प्रगट थया, व्यास पुत्र सुकदेव जीनो सुन्दर वेस हतो, मस्तक उपर के गणो मधूर हतो, स्रीहरीय तेमनु सनमान करियो, प्रेमथी आवकारीने बोलाविया, त्यारे तेमने स्रीहरीने दंडवत प्रणाम करिया, चरण कमलमा एकदम नमी गया, राम प्रतापजी अत्यंत्र प्रेमथी अदभूत मंडप बनावियो हतो, महात्मा सुकदेव जी विप्रन रूप धारीने तेमन्डप मा आविने बेठा, यथा योग्य घटे तेव उचू व्यासासन बनावियो हतो, त्याना उपर प्रसन्न मनना वक्ता स्रेष्ट विप्र आविने बेठा हता, वक्ताना लक्षन माला क्यू प्रसन्न मने करिने भगवारनी कथा करवी, गणा तो एवाम कथा करता के खी जाता खबर ना पड़ आपने, ज्यारे विप्र कथा करवा माटे बेठा त्यारे बधाना मनमा अती आनंद थेयो, पूजानो जेतलो विधी कहवाई ते बधो राम प्रताबजी लाविया हता, सहु पर्थम स्री कृष्ण स्वरूप स्रीम उसल वक्ता विप्रनी पुजा करी, आज सास्त्रनी बधी विधी छे, गरंत पुजन थाई, पची वक्तानू पुजन थाई, पची ने आरती थाई, ए वक्ता ए थोड़ा समय माटे वक्ता नहीं, पोते ग्णान आपनारा हुआने कारणे व्यास स्वरूप छे, एतला माट व्यास पुजा के वाएने, हवे समय जतो जय चेवे तो वक्ता वो श्रूता नी पुजा करे चेक, तमें पधारो बापा, आमेरिका मा तो वक्ता उभाओ एन, श्रूता बेठा वेठा वेठा हांबलता होए, पगला होता, जुचिन अमेरिकन स्टैल माँ प्रेजेंटिशन नहीना वक्ता पुला, पास्टर, पादरियो प्रवचने रिते उभाओ उभा करे, कि बापा आमेरिका माँ वेलकम करवाए, करियेची तमारू, पन तमें 200 सान्ती थी, पन अमारू हांबलो कैक, युग प्रमाने बदू चालतो आपने चलावू, पड़े आमें हांबले तो हारूचेन भगवाननी कथा, येटले आतो कथानी वात आवी येटले कईये छिए, यथा योग्यरीति शर्भामा सर्वे श्रोतानी, पूजा, कोई बाकी न रहे ते रिते करी, श्रोतानी पन करी, कानके भगवाननी कथा करे छे, येनано जेम महिमा छे, येम सामभले छे, य दिनार दिमापन भगवान रया चै एतला माँतीने नमस्कार करिया एतले आपने कथा पेला बद्धा भक्तों सवारेपन स्रिजी स्वामी निसकाम स्वामी बद्धाने जही स्वामी आणिके ठैरे लायव माँटी मारी विनंतिक तमे हामे बोल जो हमे तमने यात करिने कही है गणात के या स्वामी कोने जे स्वाणी केता हैं नमस्कार करिया त्यार पची भागवत सरू करियो विधी प्रमाने सप्ताह पाराणे करवानू निर्धार करियो हतो विधी प्रमाने कथा करवी आ अगरी जे अद त्यारे विधी प्रमाने कथा बहु थतीज नथी नगरवासी बधा मोटा मानसो उत्साहती कथा सांबलवा आउता हता त्यारे धर्मदेवे पोताना आत्माने स्रियरीनी मूर्तिमा आती स्थीर करिने टकावी दिदो हतो जेम जेम कृष्णनों महिमा सांबलता हता तेम तेम रदयमा अत्य धीक सुख अनुभवातु हतु भागवत जेनों महिमा कहेचे ते भगवान पोताने गेर प्रगट थया छे तेने लिदे मनमा अपार हेत थतु हतु आखो मा थी हर्ष्णा आशो नी धारा एक धारी वहिती हती भागवत जेनों महत्व कहेचे ते प्रभूतो प्रत्यक्स रूपमा पोतानी आखोनी आगलज बिराजिया हता भागवत ने सहुलोको पोत पोतानी रिते सांबलता हता परंतु सांबलो दादा मैं कथा करीतीन सनिवारे कथा सांबलवानी रित कथा केवी रिते सांबलवी भागवत ने सहुलोको पोत पोतानी रिते सांबलता हता परंतु तेमा धर्मदेवनी समझन के जुदी हती अने साधारन लोकों नी समझन पन तेना थी जुदी हती थेगे वाद चोक्कस कथा सांबलनारा हजार मानस लाख मानस बद्धानी समझन रिद जुदी जुदी होई अपड़ा ब्रह्म सरुप स्वामिय सागर मंतनमा वाद लखी चेक कथा कर करे सामेज एक दादा बेशे औने बहु आँख माती रडता जायन कथा सांबलता जाय वक्ताने बहु आनन्द थाय कि आविरिते स्रोता रडता रडता कथा सांबले में जोया न थी एक मल्या त्रिजे दिवसे एविन हिम्मत करें पुछिव दादा तमे बहु प्रेमी लागो छो भगवान निवात आवेन रडवानु सरु करो दादा एक युँ स्वामिय जी माप कर जों प्रेमी न थी भगवान निवात सांबलता पना आगल बेशो चोन रडो छो तमारी पिली पोथी नहीं हाँ इपोथीनु कपडु नहीं हाँ एक कपडु एवाज रंगनी चुन्दडी मारी दिकरीने बउग गमतीनी अमना गुजरी गई छेने एटले आगल बेटा बेटा पिली उकपडु देखाई औने मने इई यादा आवे एटले उरेडा करू चुलो आपने एक सांबलवानी दर्मदेव दिवसेजे कथा सांबलता हता दादा तमारी जेम हांबलो आपने रिद्जे चालू करी चेन बई लखो कथा मा हवे याद राखो कथा मा थी एक जेट याद राखो मनन करो धर्मदेव दिवसेजे कथा सांबलता हता ते सर्वेने राते मनन करता तेथी समाधीमा होई तेवू तेमने अखंड भगवाननो ध्यान थतू अनभवातू में कईवतूने सनिवारनी सभामा स्रवन पची जो मनन नथी थतू तो स्रवन नो कोई लाब नथी थोड़ू घणू मनन करे थोड़ो लाब वदारे मनन करे वदू लाब अत्यांत मनन करे अत्यांत लाब अने पछी साक्सात कार येनुज नाम समाधी अक्खन्ड समाधी जेवु सुक धर्मदेवने अवालाग्यु केम दिवसे कथा सांबलवानी, रात्रेने वागोलवानी, येने विचारवानी येना निना विचारवान धर्मदेव डुबी जाए, भगवान प्रगट येना अंतरमा दिव्य प्रकास्मा बिराजमान थवालाग्यु शरीर नी पीडा, देहनु दुख ये तो भुलाईज गईू आ प्रमाने छ दिवस वित्या अजी प्रसंग बहु लाम्बो छे, आपनो समया पूरोथाई छे, परंतु वाला भगतो आपने कथा सांबलिये छे आ धर्मदादानी कथा आवे छे, सांबलवानी रीत घणी बधी होए, सागर ग्रंत पन कहे छे तो आपने तमें बद्धा सांबलोचो, घणा समय थी सांबलोचो, नियम थी सांबलोचो, पन हवे एकलू नियम राखो, एक नोट, एक पेन कथा माटे राखो, कथा नी एक वाद के बे वाद, पाँच वाद के पत्चीस वाद तमने गमे, इक कथा माद तारिक प्रमाणे, नोंजता जाओ, क्यार एक वाचो, क्यार एक विचारो, पन आ वाद एक दिवस्त में मनन करी हसे ने, तो धर्मदेवने जेम साक्सात थयू, धर्मदेवने जेम समाधी मा अखंड समाधी जेव सुख आववा लागियू, अखंड भगवाननों ध्यान थवा लागियू, आपने पन आज कथा, जे कान सुधी पोची छे, एज कथा, आपड़ा रदै सुधी जो पोच छे, तो भगवान सुधी, आपड़े जहु नहीं पड़े भगवान जा अपड़ा रदै मा अखंड ध्यान करिये, मानची पुजा करिये, त्यारे पन देखा से, तो बदा भगतों यातली विनंती कथा मा अवे लखवानी अपड़े सरुवात करिये, बोलो घनस्याम महराजनी जे, श्रीपतिम स्रेधरम सर्वदेवे स्वर भक्ति धरमात्मजं वासुदेवं हरे माधवं तेशवं कामदं कारणं स्वामिनारायनं नेलकंठं भजे स्रिपनस्याम महराजनी जेए